देखिए इस दूसरे सेशन में कोई बात नहीं इस दूसरे सेशन में अपन राजस्तान से सुरू करेंगे और एगरी कल्चर इंडस्ट्री डेरी डवलप्मेंट लाइव स्टोक बजट ये परवर्तियां इस प्रकार से पांच साथ टोपिक हैं ठीक है भई तो या तो पर्टिकुलर आपका चाहिता सब्जे एगरी कल्चर से जुड़ा हुआ है पसुधन पसुधन से जुड़ा हुआ है डेरी विकास तो ये तो लंबा चलेगा यानि ये तीन चाहर टोपिक आपस में लिंक रखते हैं एक टोपिक सेपरेट है इंडरस्टी एक टोपिक क्या है सेपरेट और इंडरस्टी पहले क्यो यहीं पढ़ लेंगे और करशी आधारित उद्योग जो भी है कपड़ा उद्योग, सुतिवस्त्र उद्योग, कागज उद्योग यह उद्योग है, तो उसको अपन करशी के साथ पढ़ लेंगे, तो यह आपस में जुड़ी वी अरकते होती हैं, जुड़े वे टोपिक हैं, तो जो आपका सलेवस है, उसके साथ से मैं स्टेपवाई चलूँ, तो राजस्तान के उद्योग से सूरू करना चाहिए, समझ में आ गई? सबसे पहले तो आप एडिंग तो लगा लो राजस्तान के उध्योग और उसमें सबसे पहले लिखिए फर्म सबसे पहले लिखिए फर्म फर्म देखिए ये कोचिंग एक फर्म है चाय की थड़ी वाला एक फर्म है गार्मेंट्स वाला एक फर्म है इंडीजवल कोई भी काम करने वाला फर्म होता हूँ आपको रीट में क्यूसर मेसा याता है एक सब्द तो होता है व्यापारी और एक सब्द होता है व्यवसाई इन दोनों में क्या अंतर है? तेन छेत्र है क्रसी, उद्योग और सेवा व्यापार निम्न में से किसका भाग है और व्यवसाई निम्न में से किसका भाग है? देखो, किसी भी वस्तु को बनाने वाला आदमी जिसने खुद वो माल बनाया है जैसे एजे ग्रणी आप घर पे खाना बना रहे हो, तो आप व्यवसाई हो और आपकी सास आपके दवारा बनाये गए खाने को परोस रही है तो वो व्यापारी है समझ में आगी क्या? रहा है तो वो तो होगा व्यवसाई जैसे रेमंड शोरूम जैपुर रेमंड शोरूम जैपुर व्यवसाई नहीं है वो व्यापारी है और रेमंड कंपनी का मालिक वो रेमंड का कपड़ा खुद बना रहा है उसने प्लांट लगाया हुआ है कंपनी लगाई हुई है और वो जैपूर की जनता को देता है, खुद माल थोड़ी बना रहा है, तो गुड़ बनाने वाली फेक्टरी व्यवसाही है, और गुड़ बेचने वाला जो डिलर है, दुकंदार है, वो क्या है? व्यापारी है. अब रेमंड शोरूम जैपूर अगर आपको कपड़ा रहा है, तो वो आपके लिए सर्विस भी तो कर रहा है, भई सेवा भी तो दे रहा है आपको, नहीं दे रहा है, इसलिए जो व्यापार है, वो तो होता है सेवा छेतर का इस्सा, और जो व्यवसाह है वो होता है उद्योगों का, व्यवारिक जीवन में हम इन दोनों को अग अगरी कल्चर में भी यूज करते हैं, लेकिन सेदान्तिक तोर पर ये गलत बात होती है, क्यों? क्योंकि जो ऐसंगटी छेत्र होते हैं, उनमें ना तो व्यापार और ना व्यापसा है, एक बात होता हूं, मुंडा देख का टीको काड रहा है, कोई दंदाला, तो भै थार लि काम करने का तरीका अलग होना, वस्तू को बेजने का तरीका अलग होना, तो सबसे बड़ा है संगटी छेत्र कोन है, क्रसी, तो क्रसी है संगटी थै, तो ये तो सोचनकारी छेत्र मान सकते हैं, आलां कि आज वो इस्तिया नहीं रही, लेकिन इसमें तो क्रेता और विक्रेत तो चाय वो खुद बना तो रही है और बनाने के बाद में वो पेमेंट ले रहा है तो कमाई कर रहा है और कमाई उत्पादन होती है वही कमाई उत्फादन नहीं होती गया देखो आप अभी बाहर थड़ी पे जाके चाय के लिए ओडर करोगे तो वो चाय आपके ओडर करने से पहले है क्या अभी तक तो नहीं है वो चाय अब वो चाय बनाएगा और 10 रुपे के आपने चाय पी तो 10 रुपे की चाय में इसकी लागता आया गई 6 रुपे तो 4 रुपे इसने कमाई नहीं है गया और कमाई बराबर उत्फादन कमाई बराबर उत्फादन कमाई और उत्फादन एक ही तो बात होती है तो आप लिखे किसी भी वस्तु का फर्म में कि सिभी वस्तूक का epicем के अफिध्वी आड़ा यह क्यूश्चित देख कर मुझे क्यूस नियाद आ रहा है कि आरेस में 2013 में पूछा गया था और कॉमन सेंस का क्यूस्चन था कोई किताब का क्यूस्चन नहीं है क्यूस्टन क्या था ताली का किस रंग की होती है यह आरेस में क्यूस्टन पुछा गया है ताली का टेबुल ताली का किस रंग की होती है तो हर रंग का अपना एक वजूद होता है जैसे टीचर को पीचे करे रेड मार्क गजिटेड ओफिसर सिगनेशर करे ग्रीन मार्क इस् बच्चों की किताब को देख लेना वले ही, उस पे जो पहला इंबोक्स लिखा हो आता है, टेबूल सी बढ़नी होती है, वो हमिसा रेड कलर की होती है, समझगी क्या? पर एक बार उसी रेज में दो बार अलग нутबर कर सेटाब हैं, विढूत की एक कितने वलल्टेज होते हैं मैं बढ़ा भा, उने केना थे आप से यृक्वेस्ट कर रहा हूं, सब्जेक्ट को पढ़ो मत सब्जेक्ट में जीना सीखो समझ में आगी क्या और सब्जेक्ट में वो आदमी जीया है जिसको बेसिक किलियर है जिसको डेप्ट तक उसका नोलेज है अगर आपके गार्जन आप पर पड़ाई पर खर्चा कर रहे हैं आपके उनकी नजरों में आप आला दर्जे के करम इनसानों शिक्सित वर्क के वर्क से बिलॉंग रखते हो अब आपकी माँ आपको यह कहें कि भाया मिटर देख के यह बता कि आज तक किता खर्चा आ गया और थे बड़े मुंडो वाद्यों तब बात तो गिलत है वैसे विद्ध्यूत के एक यूनिट में 1000 वोल्टेज होते हैं ठीक है और एक बार कि उसन आया था कपास की मापक की काई गाथ होती है कपास की मापक की काई क्या होती है गाथ एक गाथ में कितना किलोवजन होता है यह एगरी कल्चर का क्यों संथा बताऊंगा कैसे अरे गाठ एक बोरा सा पड़ा हुआ देखा होगा आपने एक गाठ उसको गाठ बोलते हैं एक गुनग गुनदतर पोईंट तीन केजी बजन होता है लगवग 170 किलो एक 170 किलो की यह गाठ होती है और जैसे लिटर है बिटर है वैसे ही गाठ है मापकी काई है कि अपनी जो देश़ी कपास नहीं होती है कि बिन्वडे वाली कपास उसका उतपादन राजस्तान में सब ज कपास, अमेरिकन कपास, देसी कपास, सयुक्त रूप से तो सारा कपास का उत्पादन उन्मानगड में होता है, सही बात है, जैसे अपन आज तो बैड में यूज करते हैं, तक्या में पिलो कवर में यूज करते हैं, वो तो मखमली कपास है, उसको बिटी कपास या अमेरिकन क का पास बोलते हैं लेकिन जो रूई नहीं होती है कि रूई वो देशी का पास उसका उत्वाधन राजसमंद में होता है आज भी सबसे ज़्यादा मात्रा में खेर अब ये क्योशन जो है विद्युत का ये उद्योग का क्यों है क्योंकि उद्योग का एक वर्गीकरण अधिनियम लागू है तो 2013 पिसले दोचे पेपर उठागे देखना है कि उसन कई बार पूछा गया है अधिनियम क्या है नियम भाई कंपनियों को चनालने के लिए जो नियम है उसमें लिखी गई जो सर्ते उनके नू सारी कंपनिया चलती है और ये नियम भारत में लागू कब हुए चपन में तो जैसे जैसे समय बदलता है वैसे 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 नियमों में संसोधन भी होते है नहीं होते तो अन्तिम बार संसोधन कब हूँआ था 2013 में तो company अधिनियम वर्तमान में कौन सा लाग हो है तो सईजवाब होगा 2013 Company अधिनियम के तहत राजस्तान में स्थाफित जो निगमे है राजस्तान राज्येपत परिवय निगम ये निगम वो निगम 24-25 निगमे हैं उनमें एक निगम को उद्योग का दर्जा दिया हुआ है और उस निगम का नाम है राजस्तान टंगस्तन निगम लिमिटेड राजस्तान टंगस्तन लिगम लिमिटेड ठीक है अब टंगश्टन धातू क्या काम आता है टंगश्टन धातू का उत्पादन ओल ओर इंडिया में अक्केले राजस्तान में होता है यानि लगबग 94% के करीब पूरे भारत का टंगश्टन का उत्पादन राजस्तान के जो नागोर जिले का डेगाना गाम है वहाँ पे रेवत की बहाकरी से होता है और बल्ब के तंटू जाल किस दातू के बने होते हैं ये क्यूशन भी आरेस में पूछा गया था तो बल्ब के तंटू जाल इसका मतलब इस दातू का प्रियोग किस में किया जाता है विद्यूद शेत्र में और ये दोनों क्यूशन किसके थे विद्यूद के ये दोनों क्यूशन किसके थे विद्यूद के इसलिए ये क्यूशन उद्द्यों के टोपिक के क्यूशन है नम्बर टू, किसी भी वस्तु का उत्पादन करने वाली एक इकाई को किसी भी वस्तु का उत्पादन करने वाली एक इकाई को, यानि पर्टिकुलर एक उनिट, फर्म कहते हैं, किसी भी वस्तु का उत्पादन करने वाली एक इकाई को फर्म कहते हैं, और अब आप लिखे उध्योग, उध्योग, सम्रूपी, उध्योग का मिनिग लिखवा रहा हूं, सम्रूपी वस्तु का उत्पादन करने वाली सम्रूपी वस्तु का उत्पादन करने वाली फर्मो के समूह को उध्योग कहते हैं, समरूपी वस्टों का उत्पादन करने वाली फर्मों के समुह को उध्योग कहते हैं बलो किली रह गया? यानि एक उध्योग में एक जैसा माल बनाने वाली कई फर्मे होती हैं जैसे कपड़ा, इकाई, जैपूर, कपड़ा बनाने वाली कई, देरादून, कलकत्ता, नोविडा, गुडगाउं, दिल्ली, आदियादी तो इंडीस वल तो ये क्या कहलाएगी कपड़ा फर्मे और इनको कमाइंड कर दिया जाए तो ये क्या हो जाएगा कपड़ा, उध्योग, समझ में आगी क्या, सामाने बात है और अब अगर मेरा अनुसरन करना चाहते हो लिखने में, तब तो रजिस्टर का पढ़ना कर लेना आडा या एक्रोस, अदर्वाइज आप अपने हिसाब से भी लिख सकते हो हाँ, पूरा सापता राजस्थान देखें, इसके तीन वर्गी क्रण होंगे यह नोट करिए आप साथ साथ में, तीन वर्गी क्रण होने हैं इसके पहला है निवेश के आधार पर निवेश के आधार पर और ये भी एक बात है, निवेश के आधार पर उद्द्योगों का वर्गी क्रण किस ने किया? S.P. गुपता S.P. गुपता समीती और निवेश के आधार पर उद्द्योग पहला सुक्षम उद्द्योग 25 लाख रुपे तक लगू द्योग ये पढ़ाया तो नहीं था ना टोपिक आपको 25 लाख से एक करोड रुपे मध्यमुद्योग एक से पांच करोड और एक होता है व्रहद उद्योग और एक होता है स्वामित्व अरे बेटा को स्ट्रक में बंद है ये 5 लाख से लाख से लाख से लाख नाद में झाल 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 थिस्ते शिख भी आशिटो श्मेच नाक। शिलन हो और प्रशूर क्या हो गयार cheap हanks अरे तो आप एक पर यह बना लो एक पर यह बना लो एक पर यह बना लो यार यह कोमन सेंस की बात है आप अगर रमाइन की तरह लिखना पसंद करते हो तो वह तरीका भी है अर्ट हुआ है झाल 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 झाल